Elite Study प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे हिमाचल प्रदेश में कॉम्पिटिटिव एग्जाम से संबंधित कौन-कौन सी सूचनाएं आपके लिए जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। साथ में आपको बताएंगे आज विभिन्न तरह के समाचार पत्रों में कौन-कौन सी ऐसी खबरें हैं जो कि आपकी आने वाले समय में जो हिमाचल प्रदेश में विभिन्न तरह के कॉम्पिटिटिव एग्जाम होंगे उसकी रूपरेखा को निर्धारित करने में सहायक साबित होंगे। तो सबसे पहले आपको अपडेट कर दें, हिमाचल प्रदेश के एकमात्र अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान जो कि बिलासपुर में स्थित है, तो यहाँ से एक नोटिफिकेशन जारी की गई है। इस नोटिफिकेशन में 89 फैकल्टी पदों के लिए ये आवेदन मांगे गए हैं, जिसमें हम आपको बता दें प्रोफेसर की 27, एडिशनल प्रोफेसर के 19 और Associate Professor के 23 पद, असिस्टेंट प्रोफेसर के 20 पद शामिल है। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे इन पदों के लिए आवेदन मांगे गए हैं और ये भी यहाँ पे कहा गया है कि उम्मीदवारों की उम्र सीमा पदों के अनुसार निर्धारित की गई है। प्रोफेसर, एडिशनल प्रोफेसर पदों पर आवेदन करने वाले उम्मीदवारों की उम्र सीमा 58 वर्ष से लेकर 70 वर्ष निर्धारित की गई है। तो इसके लिए 30 नवंबर शाम 5 बजे से पहले पहले आवेदन करने होंगे। साथ में एक और खबर भी यहाँ पर प्रकाशित हुई है कि हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय ने विश्वविद्यालय में शिक्षकों के 27 से शुरू होने वाले साक्षात्कारों को फिलहाल अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिया है। विश्वविद्यालय साक्षात्कार की नई तिथियों के फिर से तय कर अधिसूचना जारी करेगा। और ये भी देखिए यहाँ पे हम आपको बता दें कि विश्वविद्यालय के कुल सचिव की ओर से इस संदर्भ में जारी अधिसूचना में कहा गया है कि 27 से 30 तक पूर्व में निर्धारित किए गए आचार्य, सह आचार्य और सहायक आचार्यों को प्रशासनिक कारणों के कारण स्थगित किया जाता है। और एक बड़ी खबर आई है जो कि आपकी संबंधित है नायब तहसीलदार की परीक्षा से। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, अभी तक आपने इसका अपना जो एडमिट कार्ड है वो आपने डाउनलोड कर लिया होगा। तो देखिए इस परीक्षा का जो आयोजन है 30 अक्टूबर 2022 को निर्धारित किया गया है, लेकिन जैसा कि आपको ज्ञात है हिमाचल प्रदेश में आगामी विधानसभा के चुनाव प्रस्तावित है, तो इसमें बहुत से ऐसे अभ्यर्थी हैं जिन्होंने एग्ज़ाम भी देना है और जो वर्तमान समय में अपनी चुनावी ड्यूटी में लग चुके हैं। लेकिन आयोग ने यहाँ पे क्लियर कर दिया है कि इस परीक्षा की जो तिथियाँ हैं इसमें किसी भी तरह का कोई भी बदलाव नहीं किया जाएगा। तो अब आपको अपने समय अनुसार ही जो आपकी ये परीक्षा होने जा रही है, जिस दिन इसका निर्धारण है 30 अक्टूबर को ही आपको अपने चुनावी ड्यूटी के साथ में इस परीक्षा को भी देना होगा। तो आप कमीशन की ऑफिशियली वेबसाइट में जाकर के अपना एडमिट कार्ड भी डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा हम आपको बता दें एक बहुत बड़ी खबर आज प्रकाशित हुई है विभिन्न तरह के समाचार पत्रों में। जी ट्वेंटी का आपको ज्ञात होगा 2023 नवंबर 2023 में जो इसका सम्मेलन होगा, उसका जो आयोजन होगा वो भारत में निर्धारित किया गया है, लेकिन इससे पहले बहुत सी इसकी बैठकों का आयोजन चलता है। विश्व के 20 जो सबसे टॉप कंट्रीज़ है उनका ये सम्मेलन रहता है। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि धर्मशाला और शिमला के अलावा मनाली या अन्य जगह पर भी इसकी जो बैठक है उसका आयोजन किया जा सकता है। बहुत बड़ी बात होगी पूरे वैश्विक पटल पे हिमाचल प्रदेश को देखिए इसकी इस सम्मेलन से सुर्खियाँ मिल सकती है। और अब आपको बता दें कि अब बेकार नहीं जाएगी डिग्री, एचपीयू इसी सत्र से शुरू करेगा multiple entry year exit plan. इसका मतलब ये हुआ कि जब कॉलेज का कोई स्टूडेंट्स कॉलेज में जाता है, फर्स्ट ईयर कर लेता है, सेकेंड ईयर कर लेता है, उसके बाद छोड़ देता है या फर्स्ट ईयर के बाद छोड़ देता है, तो उसे यहाँ पर कुछ ना कुछ डिप्लोमा इत्यादि देने का प्रावधान किया जाएगा। और नई शिक्षा नीति में भी यह बात की गई है कि multiple entry year exit plan तैयार किया जाएगा और कॉलेजों में पढ़ने वाले स्टूडेंट्स अगर पढ़ाई पूरी नहीं कर पाते या पढ़ाई को बीच में छोड़ना पड़ रहा है तो डिग्री बेकार नहीं जाएगी। हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने सभी कॉलेजों में नई शिक्षा नीति के तहत multiple entry year exit plan लागू करने का फैसला लिया है। इसी सत्र में नया सिस्टम लागू कर दिया है। मल्टीपल एंट्री एग्जिट प्लान के तहत कॉलेज में एक बार एडमिशन लेने वाले स्टूडेंट्स अगर अपनी पढ़ाई किसी कारणवश पूरी भी नहीं कर पाते हैं तो उसे डिग्री, डिप्लोमा या सर्टिफिकेट दिया जाएगा। इसमें तय किया गया है कि कॉलेज में एडमिशन के बाद पढ़ाई पूरी करने पर पहले वर्ष में डिप्लोमा, दूसरे वर्ष में सर्टिफिकेट और तीसरे वर्ष में उसे डिग्री दी जाएगी। ये बहुत अच्छा निर्णय है, बहुत से अभ्यर्थियों को इसका लाभ मिलेगा। ऐसा भी अक्सर देखने में मिलता था कि बहुत से अभ्यर्थी आर्मी या अन्य परीक्षाओं में उनका चयन भी हो जाता था, लेकिन उनकी जो कॉलेज में दिन उन्होंने लगाए होते थे वो बेकार चले जाते थे, लेकिन अब आगे ऐसा नहीं होगा। और आपको बता दें एक बहुत बड़ी खबर आई है जो कि पूरे भारत के लिए एक अच्छी खबर मानी जा सकती है, क्योंकि ब्रिटेन में आपने देखा होगा काफ़ी लंबे समय से वहाँ पे प्रधानमंत्री पद के लिए संघर्ष चल रहा था। तो कुछ समय पहले 45 दिनों तक वहाँ पे एक महिला आ, की नियुक्ति होती है प्रधानमंत्री के पद पर, लेकिन 45 दिनों बाद उनके द्वारा इस्तीफा दे दिया जाता है। और उसी दौरान से यदि हम देखेंगे तो आ, जो राष्ट्र प्रधानमंत्री की दौड़ थी उसमें भारतीय मूल के ऋषि सुनक पहले भी चल रहे थे, लेकिन वो पहले नहीं बन पाए थे ब्रिटेन के प्रधानमंत्री। और वर्तमान में उन्हें जो वहाँ के किंग है, राजा है, सम्राट चार्ल्स तृतीय, इनका नाम भी आपने याद रखना है। हाल ही में इनकी नियुक्ति हुई है सम्राट के पद पर। तो अब इन्होंने भारतीय मूल के ऋषि सुनक को ब्रिटेन के प्रधानमंत्री के रूप में कार्यभार सौंपा है और उन्हें सरकार बनाने के लिए कहा गया है। तो आपको बता दें, भारतवंशी भारतवंशी है ऋषि सुनक और इनकी आयु बतालीस वर्ष है और बतालीस वर्ष में देखिए ब्रिटेन का प्रधानमंत्री के पद पर जाना ये बहुत बड़ी बात है। तो यहाँ पे देखिए आने वाले समय में भारत के संबंध ब्रिटेन के साथ में और भी सुधर सकते हैं। आप नियमित रूप से अपनी पढ़ाई जारी रखिएगा। कुछ ही दिनों में आपने जीआईटी का टेस्ट देना है जो कि हिमाचल प्रदेश की बहुत बड़ी परीक्षा मानी जाती है। तो हमारी टीम आप लोगों के लिए fully updated पंद्रह मॉडल टेस्ट पेपर लेकर आई है, तो आप इनका लाभ उठाइएगा अपने नज़दीकी शॉपकीपर या फिर Elite Study co dot in website के माध्यम से आप इंडियन पोस्टल सर्विसेज के माध्यम से घर बैठे इन किताबों को प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा हम आपको बता दें, तीन महीने के लेटेस्ट Current Affairs भी हमारी टीम के द्वारा लॉन्च कर दिए गए हैं। पिछले छः महीने के Current Affairs भी आपको वेबसाइट पर मिल जाएंगे। इसके अलावा और भी बहुत सी बहुउपयोगी किताबें आपको इस प्लेटफॉर्म पर मिलेगी। ये किताबें ऐसे शिक्षकों के द्वारा तैयार की गई है जिन्होंने खुद इस तरह के एग्जामिनेशन क्वालिफाई किए होते हैं। तो आप हिमाचल प्रदेश में यदि किसी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आप simply Elite Study co dot in website पर जाइएगा और अपने लिए कुछ किताबें परचेज कीजिएगा। कोचिंग के ऊपर हज़ारों रुपए खर्च करने से अच्छा है कि आप कुछ अच्छी किताबों के साथ में अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ाइएगा। जब आप इस वेबसाइट से कोई भी ऑर्डर करेंगे तो ये किताबें इंडियन पोस्टल सर्विसेज के माध्यम से आपके घर ही पहुंच जाएगी। पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you very much. Keep watching Elite Study YouTube channel.